हम बात करेंगे किडनी के पॉइंट की, जो कि हमारे हाथ में लोकेटेड होता है। इसको सिंगल पॉइंट भी बोलते हैं। यहाँ मिडिल फिंगर में जो ये पहला जोड़ है, इसके नीचे इस इस तरीके से अपने को देखना है कि यहाँ कहाँ दर्द है। अगर आपके पास प्रोब नहीं है तो आप पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं, पेन का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे दर्द ज़्यादा हो रहा है तो हम इस पॉइंट को ट्रीटमेंट देंगे। सबसे पहले इसको हल्के हल्के ऐसे घुमाकर एक्टिवेट करेंगे। फिर उसके बाद ये देखिए मैग्नेट है, ये एक तरफ से वाइट होती है और एक तरफ से पीली होती है। तो जो पीले वाला साइड है वो हमें स्किन की साइड रखना है। और अब मैं बताती हूँ उसको कैसे यूज़ करना है। ये हमारा जो है पेपर टेप है और इस पर मैंने ये मैग्नेट लगा दी है। अब जहाँ सबसे ज़्यादा दर्द हो रहा था वहाँ पर हम इसको इस तरीके से लगाएंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर दूसरी टेप लगाकर रख सकते हैं। और ये आपके शरीर पर कम से कम सात से आठ घंटे रहना चाहिए। अगर आप रात में फ्री हैं तो रात में लगा सकते हैं। इसी तरह अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, या तो हरी साबुत मूंग जो होती है उसका दाना, या फिर आप इस तरीके से मेथी का दाना लगाकर भी इस पॉइंट को, मैं उसका नीचे बता रही हूँ आपको क्योंकि वहाँ मैंने मैग्नेट लगा दी है, इस तरीके से ही इसको लगाना है। लेकिन जो हम सीड वाला लगाएंगे इसको हम पेपर टेप को दोबारा यूज़ नहीं करेंगे, इस सीड को दोबारा यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि सीड में जर्मिनेशन की पावर होती है। ये सिर्फ एक ही बार यूज़ होता है। मैग्नेट को आप दो से तीन बार यूज़, आप जितनी बार चाहें यूज़ कर सकते हैं। तो ये आज मैंने आपके साथ किडनी के पॉइंट शेयर किए। ये पॉइंट, ये सीड्स को भी यहीं पर लगाना है, नीचे नहीं लगाना है। ये तो सिर्फ मैंने आपको दिखाने के लिए लगाया है। पॉइंट जस्ट जो हमारी ये ऊपर वाली लाइन है, पूर्वा है, उसके जस्ट नीचे यहाँ पर है और आपको सर्च करना है इस तरीके से दबा के कि कहाँ दर्द है। तो ये आज हमने बात की आपके साथ किडनी के पॉइंट्स की। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए कुछ और नया लेकर आती हूँ। अगर आपको किसी और एक्यूप्रेशर पॉइंट के बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि मैं नेक्स्ट आपके लिए वीडियो बना सकूं।